हेलो अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हो आप लोग? स्टूडेंट आप लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे और सही सलामत होंगे। स्टूडेंट मैंने इंग्लिश में आपको पढ़ा था मिसिंग नंबर्स, मिसिंग लेटर्स, ठीक है। मैंने आपको पढ़ा था मिसिंग लेटर्स। आज हम क्या करेंगे, राइट आफ्टर लेटर्स, ठीक है। क्या करेंगे हम, आफ्टर लेटर्स करेंगे, ठीक है। तो क्या करेंगे, सबसे हम पहले ए सी ई जी आई के एम ठीक है। तो हम क्या करेंगे, आफ्टर नंबर करेंगे। आफ्टर मतलब इसके बाद, जो ए के बाद क्या आता है, बी, ठीक है। सी के बाद क्या आता है, डी, ठीक है। ई के बाद क्या आता है, एफ। जी के बाद क्या आता है, एच, ठीक है स्टूडेंट। आई के बाद जे, के के बाद एल, एम के बाद एन, ठीक है, एन के बाद ओ, ठीक है स्टूडेंट। इस तरह आप क्या करेंगे, यहाँ पे ये क्या है आपका क्लास वर्क, ठीक है स्टूडेंट। तो इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पे आपका क्या है, होमवर्क, ठीक है, होमवर्क करेंगे, ठीक है स्टूडेंट। तो हम क्या करेंगे, बी के बाद क्या आता है, ठीक है, डी के बाद क्या आता है, एफ के बाद क्या आता है, एच के बाद क्या आता है, जे के बाद क्या आता है, एल के बाद क्या आता है, ठीक है, एन के बाद क्या आता है, ठीक है, और ए के बाद क्या आता है, ठीक है स्टूडेंट। तो हम क्या करेंगे, ये आप खुद आप खुद घर में करेंगे, ठीक है। बी के बाद क्या आता है, सी, ठीक है। बी के बाद क्या है यहाँ पे, सी है ना, तो यहाँ पे क्या करना है आपको, सी देना है। डी के बाद ई, एफ के बाद जी, एच के बाद आई, जे के बाद के, एल के बाद एम, एन के बाद ओ, ए के बाद बी, ठीक है स्टूडेंट। ये आपको समझ आया। इस तरह आपको क्या करना है, आपको घर में ये होमवर्क खुद करना है, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ पे मैंने दिया है राइट आफ्टर मीन्स क्या है, इसके बाद क्या आता है, ए के बाद क्या आना है बी, सी के बाद क्या आना है डी, ई के बाद क्या आना है एफ, जी के बाद क्या आना है एच, एच के बाद क्या आना है।
आई के बाद क्या आना है? जे। के के बाद क्या आना है? एल। एम के बाद क्या आना है? एन। और एन के बाद क्या आना है? ओ। ठीक है स्टूडेंट, इस तरह आपको क्या करना है, ये आपको खुद होमवर्क आपको खुद करना है। ये वाला मैंने करवा दिया कि आफ्टर कैसे करना है, तो आपको यहाँ पे खुद करना है। बी के बाद क्या आना है? सी। ठीक है, डी के बाद क्या आना है? ई। एफ के बाद क्या आना है? जी। एच के बाद क्या आना है? आई। जे के बाद क्या आना है? के। ठीक है, एल के बाद क्या आना है? एम। और एन के बाद क्या आना है? ओ। और ए के बाद क्या आना है? पी। ठीक है स्टूडेंट, ये आपको समझ आया। इस तरह आप क्या करेंगे, ये होमवर्क आप खुद करेंगे। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आफ्टर नंबर्स लिखना है। ठीक है स्टूडेंट, इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको ये अच्छे से समझ आया होगा कि आफ्टर नंबर कैसे, आफ्टर लेटर कैसे करना है, आफ्टर लेटर या आफ्टर अल्फ़ाबेट कैसे लिखना है, ये आपको कुछ समझ आया होगा। ठीक है, इस तरह मैंने आपको यहाँ पे दिया हुआ है, तो ये जो मैंने बी के बाद सी आना है ना, ये आपको खुद फिल करना है। ई आपको खुद फिल करना है, एच आपको खुद, एफ के बाद जी, जी आपको खुद करना है, एच के बाद आई आपको खुद करना है, जे के बाद एल, एल को खुद करना है, और एल के बाद एम, एम के बाद एन के बाद क्या आना है? ओ। ठीक है, और ए के बाद क्या आना है? पी। ए के बाद क्या आना है? बी। ठीक है, इस तरह आपको यह अच्छे, अच्छे से आपको करना है। यहाँ पे मैंने जो यहाँ पे फिल इन the blanks है इसको मैंने करवाया है। ए के बाद बी आता है, आफ्टर मीन्स बाद, जो बाद में आना है, ठीक है, वो वाला आपको करवाना है। इंशाल्लाह आपको ये समझ आया होगा अच्छे से। ठीक है, thank you so much student, thank you so much.